दोस्तों जब बात होती है सोलर की तो हम सोलर के ऐसे स्टॉक्स ढूंढने बैठ जाते हैं जो हमें मल्टीबैगर रिटर्न दे सकते हैं, और ये हो भी सकता है क्योंकि सोलर इंडिया में एक सनराइज सेक्टर की तरह से है। ये एक ऐसा सेक्टर है जो आज शायद आपको समझ नहीं आ रहा, बट जब 2030 2040 के आसपास जाएंगे, 2030 and 40, then you will realise the importance of solar. आप सोचेंगे उस समय सोलर की कंपनीज में अगर हमने 2023 में 24 में निवेश किया होता तो आज कितने अच्छे रिटर्न्स हो सकते हैं, और वो 2070 तक जाते आते वो मल्टीफोल्ड रिटर्न्स हो सकती हैं, अंदाजा भी नहीं लगा सकते। इसी कड़ी में बहुत सारे सोलर स्टॉक्स के ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूं। यहाँ पे मेरा ध्यान खींचा है एक ऐसी न्यूज है जहां पे Ashish Kacholia और Mukul Agarwal जो एस इन्वेस्टर्स में से आते हैं, जो उभरते हुए इन्वेस्टर्स में से आते हैं, उनको इस कंपनी में स्टेक लिया है इन्होंने, एक परसेंट के आसपास का स्टेक लिया है। क्या न्यूज है, कौन सा शेयर है, कितना लिया है, कितना हमें लेना चाहिए, लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, ऐसे लोगों को फॉलो करके पूरा डिटेल एनालिसिस करेंगे। बट अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन ऑन कीजिए, क्योंकि यहाँ पे कंटेंट रेगुलर आता है। दिन में दो कंटेंट आएंगे, सुबह ग्यारह बजे और शाम को छह बजे। और हमारे पुराने चैनल पे इसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए, यहाँ पे डेली नौ बज के पंद्रह मिनट पे मॉर्निंग पे नाइन फिफ्टीन पे डेली एक कंटेंट पोस्ट होगा, क्योंकि यहाँ भी पुराने फॉलोअर्स हैं जो कंटेंट की वेट करते रहते हैं, ठीक है। और यहाँ पे पुराने चैनल पे हम डेली निफ्टी की वीडियोस भी शायद लाने वाले, निफ्टी बैंक निफ्टी के लेवल्स की वीडियोस भी लेके आने वाले हैं, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाले दो चैनल रहेंगे, एक निफ्टी के लिए और एक रहेगा हमारा स्टॉक एनालिसिस करने के लिए। तो हम बात करते हैं उस न्यूज की सबसे पहले कि Ashish Kacholia और Mukul Agarwal को क्या वाकई मिला है। इन्होंने इनको ऑफर किए गए हैं कौन से शेयर, कौन सी कंपनी के, ये ऑफर किए गए हैं ravindra energy। अब ravindra energy आपने आधे लोगों ने सुना भी नहीं होगा, ये लेटेस्ट आईपीओ है, इसी साल आया हुआ आईपीओ है, जिसमें से Ashish Kacholia को ऑफर किए गए हैं fifteen lakh fifty four thousand shares, point eight seven percent stake है जो बारह करोड़ रुपए की वैल्यू रखता है। Mukul Agarwal को ऑफर किए गए हैं twenty one lakh sixty two thousand one sixty two shares, which is almost one point two one percent stake in ravindra energy, जो उनकी इन्वेस्टमेंट का सिक्सटीन करोड़ रुपीस है। हम किसी भी स्टॉक में एक लाख, दो लाख, पांच लाख लगाने में पसीने छूट जाते हैं। हम कहते हैं हमारे पास इतना होना चाहिए, उतना होना चाहिए। एस इन्वेस्टर्स, बड़े इन्वेस्टर्स जिनके पास पैसे की कमी नहीं है, वो एक स्टॉक में लाख, दो लाख, पांच लाख नहीं लगाते। They are investing in crores, sixteen crores, twelve crores. अगर आपको भी समझना है कि वो कौन से स्टॉक हो सकते हैं तो हमारी आने वाली मास्टर क्लासेस आप ज्वाइन कर सकते हैं, जो अभी होने वाली है हैदराबाद में ट्वेंटी एट एंड ट्वेंटी नाइन को। और बहुत ही जल्दी वीडियो आपके सामने लेके आऊंगा जो आपको बताएगा हमारे आने वाला स्केड्यूल। हम अहमदाबाद आ रहे हैं, हम कोलकाता आ रहे हैं, मुंबई आ रहे हैं, हर जगह आ रहे हैं। तो जहां भी आप हैं, अगर क्लासेस लेना चाहते हैं, प्रोफेशनली इस Wealth Creation जर्नी को समझना चाहते हैं, तो you are most welcome. Screen पे देखे नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप के थ्रू या कॉल के थ्रू।
तो ये तो बात रही कि भैया बड़े दिग्गज इसमें उठा रहे हो, ये बहुत लेटेस्ट न्यूज है, ये बिल्कुल 9 घंटे पुरानी न्यूज है, that means ये आज की न्यूज है। मैं इस वीडियो को शूट कर रहा हूँ 12 सितंबर को, ये वीडियो मॉर्निंग में 13 सितंबर को मॉर्निंग में 11 बजे आपको इसी चैनल के ऊपर मौजूद हो जाएगी, जिससे आप वीडियो देख रहे होंगे उस समय मार्केट खुली होगी। स्टॉक 5% अपर सर्किट है, लगातार स्टॉक अपर सर्किट चल रहा है। और ये स्टॉक अगर देखेंगे यहां से 72 रुपीज से मूव करना स्टार्ट किया एंड 103 4 रुपीज के आसपास में अभी भी अपर सर्किट है। मुझे नहीं लगता अभी कुछ दिनों तक ये स्टॉक आपको मिलने वाला है। अगर किसी डिप पे ये स्टॉक मिलता है तो इसको लेने की कोशिश की जा सकती है, बट कभी भी आप अपने पोर्टफोलियो का पूरा पैसा मत लगाइए क्योंकि आपके पास लिमिटेड मनी है। Ashish Kacholia, Mukul Agarwal या पोरिंजो विलियात, इन बड़े लोगों के पास में, विजय केडिया जी के पास में, इनके पास बहुत पैसा है, इनके पास प्लान है, ये मैनेजमेंट से डिस्कशन कर सकते हैं, मैनेजमेंट को अच्छे से समझ सकते हैं। आप और हमारे बस की उतना मैनेजमेंट को समझना नहीं है, बट फिर भी जितना हमारे बस की है, जितना हम समझ सकते हैं, कोशिश करते हैं। ravindra energy है क्या, बड़ा कमाल का पोर्टफोलियो इस कंपनी का। ये कंपनी 1980 से है, बहुत पुरानी कंपनी है, 2024 में इसका आईपीओ आया है। This company is into the business of selling solar pumps, setting up of solar generation power plant, setting up, ध्यान रखना, ठीक है ना, and ground mount and rooftop. Modi ji की बात याद आ रही है, generation and sale of power, मतलब कमाल। This company is accredited by the Ministry of New and Renewable Energy as an empaneled supplier of solar water pumps and roof channel partner. दिग्गज लाइन है ये, बहुत कमाल की लाइन है, जो इसको समझ गया समझ में आ जाएगा। These accreditations enable the company to offer the full range of subsidies available for solar systems with all products designed to comply with the ministry standards. ये वो जैकपॉट है, ये वॉच लिस्ट में डाल लो, खरीदना नहीं खरीदना आपकी मर्जी होनी चाहिए, ठीक है ना। ये देखो मैं कुछ नया नहीं बता रहा हूं ना, सब कुछ पब्लिक डोमेन में गूगल पे अवेलेबल है, जाके क्या करो। Company has undertaken projects at various locations in Karnataka, Maharashtra, Rajasthan relating to solar photovoltaic power pumping stations, rooftop solar projects, ground mount solar power projects. मतलब भाई और आपको इससे ज्यादा क्या चाहिए, और पढ़ लेना और अच्छे समझ में आ जाएगा। कंपनी की डिटेल्स जानते हैं। एक स्मॉल कैप कंपनी है, 5095 करोड़ की कंपनी है, इक्विटी बहुत बड़ी नहीं है, only 15.4 crore shares are available. बहुत बड़ा आईपीओ नहीं है, बहुत बड़ी इक्विटी इसके अंदर में नहीं है। करंट मार्केट प्राइस 104 रुपीज के आसपास में। इरेडा याद है आपको, 35 रुपीज के आसपास का इरेडा का आईपीओ था, उसके बाद वो स्टॉक फ्री के भाव में था और कहां से कहां इरेडा चला गया, ये ध्यान रखना। देख ये कंपनी कहीं ना कहीं उस सेगमेंट में फिट होती हुई दिखाई दे रही है। रविंद्र जडेजा की तरह जो इंडियन क्रिकेट टीम में बहुत ही सॉलिड प्लेयर हैं, हो सकता है ravindra energy की एनर्जी आपको काम आए लाइफ में, इसको वॉच लिस्ट में जरूर डाल के रखना। Pledge percentage 8% stock pledge भी है, रिटर्न कैपिटल एम्प्लॉयड 12% के आसपास है, return on equity 13.5% which is fairly enough. 10 paid up share है तो स्प्लिट नहीं हुआ है, लेटेस्ट कंपनी है, 10 की फेस वैल्यू पे लिस्टिंग हुई थी, डेट 148 करोड़ का डेट है, ठीक है, थोड़े बहुत कर्जे कंपनी में होते ही हैं, जो कंपनी एक्सपेंशन करती है तो कर्जे हो सकते हैं, राइट। देखिए रविंद्रा आई ravindra energy के आईपीओ के बारे में ज्यादा डिटेल्स गूगल में भी अवेलेबल नहीं है, वो भी साहब कहते हैं बहुत ज्यादा अवेलेबल डिटेल्स यहाँ नहीं है, बट फिर भी थर्टीएथ मई 2024 का इसका जो प्राइस था 64 रुपीज रुपीस के आसपास का। तो जो चार्ट पे जाते हैं, चार्ट आपको बहुत पुराना चार्ट यहाँ नहीं दिखाई देता है। तो यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो चार्ट हमारे पास जो अवेलेबल है वो है यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा थर्टीएथ जुलाई से चार्ट हमारे पास अवेलेबल है। यहाँ से स्टॉक ने एक राउंडिंग बॉटम फॉर्मेशन की, हालांकि राउंडिंग बॉटम बहुत ही छोटा सा है, आप एक डब्ल्यू पैटर्न इसको मान सकते हैं, डब्ल्यू पैटर्न भी हो सकता है। ये ब्रेकआउट भी दिखाई दे रहा है, तो ये ब्रेकआउट भी ऑलमोस्ट 80-90 रुपीज के आसपास का ब्रेकआउट फैक्टर दिखाई दे रहा है। तो मेरे हिसाब से अगर कोई डिप आती है और ये इस प्राइस पे दोबारा कहीं मिलता है या इस प्राइस के हाफ पे भी कहीं मिलता है, शायद 90 रुपीज के आसपास भी मिले, तो मैं इसमें पोर्टफोलियो बनाने की कोशिश करने की करूंगा, क्योंकि यहाँ पे जो पब्लिक का जो सेंटिमेंट था वो खत्म हो चुका है और यहाँ पे बड़े इन्वेस्टर्स यहाँ पे आते हुए दिखाई दे रहे हैं। और ध्यान रखना, बड़े निवेशक जैसे कि हमने बात की Ashish Kacholia और Mukul Agarwal, ये कभी भी ऐसे बड़े इन्वेस्टर्स जो भी होते हैं वो कभी भी सट्टा मारने के लिए मार्केट में नहीं आते। ये इन्वेस्टर्स होते हैं, ये थीम को प्ले करते हैं, ये थीम के साथ चलते हैं। तो अगर आपको भी लॉन्ग टर्म जाना है तो बड़े इन्वेस्टर्स को कॉपी करना पड़ेगा। किस स्टाइल में? उनके पोर्टफोलियो कॉपी नहीं करना, उनकी स्टाइल को कॉपी करने की कोशिश करना है, उनकी सोच समझने की कोशिश करना है। उनकी लाइफ स्टाइल को कॉपी आप नहीं कर पाएंगे, बट हाँ उनकी इन्वेस्टमेंट स्टाइल को कॉपी करने की कोशिश करो। वो क्या देखते हैं, कौन सी कंपनीज में इन्वेस्ट कर रहे हैं, क्यों इन्वेस्ट कर रहे हैं, पब्लिक डोमेन में सब कुछ अवेलेबल है। ravindra energy के बारे में आप क्या सोचते हैं, आपके टारगेट्स क्या होते हैं, आप जरूर बताइएगा। मुझे क्या लगता है ravindra energy को अगर मैं कैलकुलेटर के ऊपर लेकर आता हूं, अभी ravindra energy का जो स्टॉक है हंड्रेड फोर रुपीज के आसपास यहाँ पर सर्किट लगा हुआ है। यहाँ पे देख रहे हैं क्या है कहानी, तो यहाँ पे बहुत ही क्लियर दिखाई दे रहा है। यहाँ पे स्टॉक ने हंड्रेड रुपीज के आसपास का ब्रेकआउट दिया है, टेन, वन ट्वेंटी, वन थर्टी टू। हो सकता है आपका सर्किट इसके खुले ही ना, खुलने के बाद जब करेक्शन होगी तब देखेंगे क्या वो 121 पे मिल रहा है, 110 पे मिल रहा है, 100 पे मिल रहा है या 90 पे मिल रहा है। जहां मिलेगा वहां पे इसका री एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि स्टॉक बहुत ही इंटरेस्टिंग लग रहा है। जब भी इसमें कोई डिप आएगा इसका सेकंड वीडियो जरूर लेके आऊंगा। इंटरेस्टिंग कंपनी, आपको क्या लगता है ravindra energy जैसी और भी कोई कंपनी आपको दिखाई देती है जिसके फंडामेंटल्स बहुत स्ट्रांग हो, जो सोलर के साथ जुड़ी हुई हो? हो सकता है हमारी वॉच लिस्ट में ना हो, आपकी वॉच लिस्ट में हो, जरूर बताइएगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। Keep learning and keep earning. All the best, take care, bye bye, जय हिंद।